Hello hello hello, good evening everybody. तो बहुत दिनों बाद वीडियो लेकर आया हूं, आप सभी को पता था मैं वैष्णो देवी गया था। तो चलो भाई, आई होप आप सबका रिजल्ट बहुत अच्छा आए। लेकिन मैं आज बात कुछ ऐसी करने जा रहा हूं, ये एक ऐसा बज है जो मार्केट में हर तरफ चल रहा है कि बोर्ड्स परसेंटेज इज यूजलेस। तो क्या सच में ऐसा है? क्या बोर्ड्स परसेंटेज की कोई वेटेज नहीं रह गई है? क्या हमें बोर्ड्स के लिए पढ़ाई छोड़कर हमें CUET, IPMAT, CACS के एंट्रेंस की तरफ के लिए तैयारी करने के लिए तरफ लग जाना चाहिए? करना क्या चाहिए? तो चलो इसी के बारे में मुझे लगा कि थोड़ा डिस्कशन करना चाहिए और बच्चों तक सही बात तो पहुंचानी चाहिए। तो भाई मेरे हिसाब से बोर्ड्स परसेंटेज अगर अभी तक आप ये सोच रहे थे कि आप डायरेक्ट डीयू में एडमिशन पा रहे होते या किसी कॉलेज में एडमिशन पा रहे होते तो उसके लिए यूजफुल थी, लेकिन CUET आने के बाद बोर्ड्स परसेंटेज की वेटेज कम हुई है, खत्म नहीं हुई है। कहां पर आपकी बोर्ड्स परसेंटेज की सबसे ज्यादा वेटेज होने वाली है, अंत तक वीडियो देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। तो पहले हम लोग बात करने जा रहे हैं, आंसर है नो, हमारा कि बोर्ड्स की परसेंटेज यूजेस बिल्कुल भी नहीं हुआ है। कहां पर यूज आने वाला है? सबसे पहला यूज तो आपके CUET के अंदर ही आने वाला है। जो ये कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट है, लेट से एक बंदा ए है और एक बंदा बी है, जिसके दोनों के नंबर एंट्रेंस टेस्ट में सेम है, टाई ब्रेकर है, तो उस केस में आपके बोर्ड्स की परसेंटेज को कंसिडर में लिया जा रहा, कंसिडरेशन में लिया जा रहा होगा, एंड जिस बंदे की ज्यादा परसेंटेज होगी उसको एडमिशन मिला, मिलेगा। और मैं बता रहा हूं तुमको, ऐसे 15 लाख बच्चों ने फॉर्म भरा है, बहुत सारे बच्चों का ऐसा होगा कि उनका परसेंटेज बरा-, सॉरी, उनका रिटर्न में ना बराबर बराबर नंबर आएंगे ही आएंगे। तो उस केस में आपकी बोर्ड्स परसेंटेज एक टाई ब्रेकर की जैसे यूज की जा रही होगी। इसलिए बिल्कुल ये मत सोचें कि भाई आपकी बोर्ड्स परसेंटेज यूजलेस होने वाली है। नेक्स्ट कॉलेज के बात करने आ रहे हैं हम लोग, आईआईएम्स। अगर इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट आपका टारगेट है, IPMAT आपका अगर टारगेट है, तो IPMAT में भी आपकी बोर्ड्स परसेंटेज यूज की जा रही होंगी प्राइमरीली इन टू आईआईएम्स, जहां पर बहुत ज्यादा बोर्ड्स परसेंटेज की वेटेज है, वो है आईआईएम बोधगया एंड आईआईएम जम्मू, जिसमें जिपमैट के थ्रू आपका पेपर हो रहा होगा। तो आईआईएम्स में भी जाने के लिए आपकी बोर्ड्स परसेंटेज की बहुत ज्यादा you know, आ, जिसे बोलते हैं कि, आ, टाई ब्रेकर से सिचुएशन होगा। फिर हम बात करें जेवियर्स कॉलेज के बारे में। जेवियर्स में जब बोल रहा हूं तो मैं जेवियर्स बॉम्बे के बारे में बात नहीं कर रहा हूं, वहां पर एंट्रेंस टेस्ट के थ्रू ही आपका एडमिशन हो रहा होगा। मैं बात कर रहा हूं जेवियर्स कोलकाता के बारे में। जेवियर्स कोलकाता में एंट्रेंस टेस्ट तो देना ही देना है, साथ में आपका बोर्ड्स परसेंटेज के ऊपर भी एडमिशन मिल रहा है। नेक्स्ट ईयर का कोई गाइडलाइंस नहीं है, तो जेवियर्स कोलकाता अगर एडमिशन चाहिए तो बोर्ड्स परसेंटेज टॉप नॉच आनी चाहिए आपको। फिर बात करने आ रहे हैं नालसार यूनिवर्सिटी, जो आईपीएम का प्रोग्राम इस साल ही स्टार्ट किए हैं, नालसार वाले भी आपकी बोर्ड्स परसेंटेज को इंक्लूड करके फाइनल मेरिट बना रहे हैं। Written plus board percentage is equals to final merit, उसके बाद ही आपका एडमिशन हो रहा होगा। आगे बात करते हैं, उसके बाद अगर आपने सोचा है कि मुझे जाना है पढ़ाई करने विदेश में, एडमिशन अब्रॉड, स्टडी अब्रॉड का किसी भी प्रोग्राम में जा रहे हो, तो स्कॉलास्टिक एप्टीट्यूड टेस्ट आप देते हैं एसएटी, वहां पर भी आपकी परसेंटेज की बहुत ज्यादा यू नो रिक्वायरमेंट होगी। किसी बच्चे ने यह सोच रखा है कि उसको एडमिशन अब्रॉड चाहिए, तो वहां पर आपको एसएटी देना पड़ेगा, साथ में आपकी बोर्ड्स परसेंटेज टॉप नॉच होनी चाहिए। तो इन कॉलेजेस में जाने के लिए आपको बोर्ड्स परसेंटेज की बहुत ज्यादा जरूरत लग रही होगी। इसके बियॉन्ड अगर आप चाहते हो कि आपका एडमिशन अशोका यूनिवर्सिटी में हो तो वहां पे भी परसेंटेज चाहिए। अगर आपने सोच रखा है कि आपका मिट्टी भाई, आपने सोच रखा है जय हिंद, या आपको किसी भी महाराष्ट्र यूनिवर्सिटी के कॉलेज में जाना है या किसी वेस्ट बंगाल की यूनिवर्सिटी के अंदर जाना है, तो वहां पर भी आपको बोर्ड्स परसेंटेज का बहुत बड़ा हिस्सा है जो आपको अच्छे स्कोर करना है, तभी आपका एडमिशन वहां पर हो रहा होगा, बिकॉज वहां पर CUET नहीं लग रहा है, यहां पर लग भी रहा है तो टाई ब्रेकर की सिचुएशन में आपको फटाफट से करनी पड़ेगी तैयारी, और अदर्स यूनिवर्सिटीज भी मैंने आपको बता दी हैं। तो तुम्हें क्लियर है कि अगर आपने इस साल अच्छा करना है तो आपको तैयारी करनी पड़ेगी अपने बोर्ड्स की बहुत अच्छे से, साथ में एंट्रेंस की, और उसके साथ कलेक्टिवली ही आपका रिजल्ट आ रहा होगा। बहुत सारे बच्चे इस बार ऐसा देखेंगे जिनका CUET में स्कोर सेम आया है, टाई ब्रेकर के लिए उनकी बोर्ड्स परसेंटेज यूज की जा रही होगी for admissions into particular university. ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ बहुत ही जल्दी इसी चैनल पर। So stay tuned, this is SHUBHAM JAGDISH, bye bye.